चलिए इस वीडियो में संख्या से संबंधित कुछ खेल खेलें। कोई भी दो अंकों की एक संख्या अपने मन में लीजिए। अब इस संख्या के अंकों को पलट दीजिए। अब नई संख्या को प्रारंभिक संख्या के साथ जोड़िए। अब प्राप्त संख्या को 11 से भाग दीजिए। अब आपको ज़रूर शेषफल शून्य प्राप्त हुआ होगा, है ना? चलिए जानते हैं यह खेल कैसे काम करता है। मान लीजिए हमने दो अंकों की एक संख्या चुनी, तिरसठ। अब इस संख्या के अंकों को पलटकर हमें संख्या 36 प्राप्त होगी। अब नई संख्या को प्रारंभिक संख्या के साथ जोड़ने पर हमें तिरसठ धन छत्तीस बराबर निन्यानवे प्राप्त होता है। अब हम संख्या निन्यानवे को 11 से भाग देने पर हमें भागफल 9 और शेषफल शून्य प्राप्त होता है। इसी प्रकार यह खेल सभी दो अंकों वाली संख्याओं के लिए मान्य होगा। चलिए अब समझे ऐसा क्यों हुआ। मान लीजिए ए बी एक संख्या है जिसमें ए दहाई के स्थान का और बी इकाई के स्थान का अंक है। पहले वीडियो में हमने सीखा कि हम ए बी को व्यापक रूप यानी जनरल फॉर्म में 10 गुणा ए धन बी लिख सकते हैं। जब हम अंकों को पलट देंगे, तब हमें संख्या बी ए प्राप्त होगी, जिसमें बी दहाई के स्थान का और ए इकाई के स्थान का अंक है। हम बी ए को व्यापक रूप यानी जनरल फॉर्म में 10 बी धन ए लिख सकते हैं। चलिए ए बी और बी ए का योग करें। योग करने पर हमें 11 गुणा कोष्टक में बी धन ए प्राप्त होगा। इस कथन को देखकर आप जान पाएँगे कि बी ए और ए बी का योग हमेशा 11 का गुणज यानी मल्टीपल है। इसलिए जब भी इस योग को 11 से विभाजित किया जाएगा, तब शेषफल शून्य ही प्राप्त होगा।
अब ये खेल कैसे काम करता है, आप ज़रूर समझ गए होंगे।
चलिए एक और खेल खेलें। कोई भी दो अंकों की एक संख्या अपने मन में लीजिए। अब इस संख्या के अंकों को पलट दीजिए। अब नई संख्या और प्रारंभिक संख्या में से बड़ी संख्या से छोटी संख्या को घटाइए। अब प्राप्त संख्या को 9 से भाग दीजिए। अब आपको ज़रूर शेषफल शून्य प्राप्त हुआ होगा, है ना? चलिए जानते हैं यह खेल कैसे काम करता है। मान लीजिए हमने दो अंकों की एक संख्या चुनी 28।
अब इस संख्या के अंकों को पलटकर हमें संख्या बयासी प्राप्त होगी। अब बयासी में से 28 को घटाने पर हमें संख्या चौवन प्राप्त होगी। अब प्राप्त संख्या चौवन को 9 से भाग देने पर हमें भागफल 6 और शेषफल शून्य प्राप्त होता है। इसी प्रकार यह खेल सभी दो अंकों वाली संख्याओं के लिए मान्य होगा। क्या आप जानना चाहेंगे ऐसा क्यों होता है? चलिए हम बताते हैं। मान लीजिए हमने एक संख्या ए बी ली, जिसमें बी ए से बड़ा अंक है। इस संख्या को हम व्यापक रूप में 10 ए धन बी लिख सकते हैं। अंकों को पलटकर संख्या प्राप्त होगी बी ए, जिसे हम व्यापक रूप में 10 बी धन ए लिख सकते हैं। चूँकि बी ए से बड़ा है, इसलिए हम कह सकते हैं कि बी ए ए बी से बड़ी संख्या है। तो चलिए बड़ी संख्या बी ए से छोटी संख्या ए बी को घटाएँ। इससे हमें प्राप्त होगा नौ गुणा कोष्ठक में बी ऋण ए। इस कथन को देखकर आप जान पाएँगे कि बी ए ऋण ए बी का परिणाम हमेशा नौ का गुणज रहेगा। इसलिए जब भी बी ए ऋण ए बी के परिणाम को नौ से विभाजित किया जाएगा, तब शेषफल शून्य ही प्राप्त होगा।
अब ये खेल कैसे काम करता है, आप जरूर समझ गए होंगे।
आपने समाचार पत्रों या पत्रिकाओं में निम्न प्रकार की पहेलियाँ देखी होंगी। चलिए इन्हें हल करना सीखें। इन्हें हल करने के लिए हमें दो नियमों को अपनाना होगा। पहला, प्रत्येक अक्षर केवल एक अंक और एक अंक केवल एक अक्षर को निरूपित करता है। दूसरा, संख्या का पहला अंक शून्य नहीं हो सकता। चलिए इन नियमों की सहायता से दी गई पहेली को हल करें। हम देखते हैं कि चार और बी का योग ऐसी संख्या है जिसकी इकाई पर तीन आता है। तो क्या आप बता सकते हैं बी का मान क्या होगा? सोचिए सोचिए। चलिए हम बताते हैं। अगर हम बी का मान नौ ले तो चार धन नौ बराबर तेरह आता है। यह वांछित संख्या है जिसकी इकाई पर तीन है। बी का मान नौ के स्थान पर अन्य कोई भी अंक लिया जाए तो हमें चार और उस अंक का मान ऐसी संख्या प्राप्त नहीं होती जिसके इकाई पर तीन है। इस तरह से हमने पता कर लिया है कि बी का मान नौ है। ध्यान रहे, हम बी का मान 19 नहीं ले सकते क्योंकि नियम के अनुसार एक अक्षर केवल एक अंक को और एक अंक केवल एक अक्षर को निरूपित करता है। 19 दो अंकों से बनी है, इसलिए हम b का मान 19 नहीं ले सकते। चलिए b के स्थान पर 9 रखें। चार धन नौ बराबर तेरह, इसलिए तीन इकाई के स्थान पर है और एक को हम दहाई में जोड़ेंगे। अब दहाई के स्थान पर हम देखते हैं कि a धन तीन धन एक बराबर नौ है, यानी कि a धन चार बराबर नौ है। तो बताइए a क्या होगा? सोचिए सोचिए।
बिल्कुल सही, a बराबर पांच होगा। इस तरह से हमने a बराबर पांच और b बराबर नौ पता कर लिया है। चलिए प्राप्त मान सही है कि नहीं इसकी जांच करें। यहाँ अगर हम a और b का मान रखते हैं तो हमें चौवन धन उनतालीस बराबर तिरानवे प्राप्त होता है, जो कि दिए परिणाम के बराबर है। इसलिए हम कह सकते हैं कि हमने a और b के सही मान प्राप्त कर लिए हैं। आज हमने सीखे संख्याओं के कुछ खेल। अगले वीडियो में कुछ दिलचस्प उदाहरण देखेंगे।